Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil. और लास्ट video के अंदर हमने देखा था कि angular के अंदर टेस्टिंग ऑटोमेशन क्या होता है, कितने तरीके के होते हैं। बेसिकली थ्योरेटिकली हमने सारी चीज़ें देख ली थी। और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि हम फर्स्ट हमारा test case कैसे बना सकते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट test cases होते हैं कैसे रन कर सकते हैं। सो, आपको बेसिक आइडिया हो जाएगा कि आप किस तरीके से एक test case रन कर सकते हो। ये पार्ट रहेगा unit test case का। एक दो वीडियो और लेके आऊँगा मैं unit test case के ऊपर, क्योंकि इसके अंदर मैं एक कंपोनेंट की टेस्टिंग नहीं करने वाला हूँ। वो मैं आपको आने वाली जो वीडियो होगी उसके अंदर करके दिखाऊंगा कि एक कंपोनेंट को हम कैसे टेस्ट कर सकते हैं। इसके अंदर बेसिकली एक नॉर्मल टेस्ट कैसे लिखते हैं और कैसे टेस्ट करते हैं, कैसे क्रोम ब्राउजर पे ओपन होता है, ये वाली चीज़ें हम देखने वाले हैं। डिफ़ॉल्ट test cases को कैसे रन करते हैं, क्योंकि जब आप angular इंस्टॉल करते हो, फर्स्ट टाइम आप बनाते हो ना, तो कुछ डिफ़ॉल्ट test cases आते हैं। सो, उनको कैसे रन कर सकते हैं वो देखेंगे। एक test case की एक नई फाइल जब बनाते हैं वो कैसे कर सकते हैं, देन उस फाइल के अंदर एक नया test case कैसे लिख सकते हैं। और test case का एक function होता है जहाँ पे हम test केसेस लिखते हैं, उसको थोड़ा सा समझेंगे कि क्या function किस तरीके से काम करता है वो, और बाद में हम सारे के सारे test case रन करेंगे। एक फाइल बनाऊंगा उसके अंदर एक से ज़्यादा test case कैसे लिख सकते हैं, एक सिंगल test case कैसे लिख सकते हैं, वो भी देखने वाले हैं, राइट। सबसे पहले मैं आपको जो डिफ़ॉल्ट test cases होते हैं वो आपको मिलेंगे app dot component dot spec dot T S के अंदर, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट एक ही कंपोनेंट बना हुआ होता है और आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सो, यहाँ पे आप देखोगे एक डिस्क्राइब function बना हुआ है यहाँ पे, राइट, जो दो पैरामीटर ले रहा है, एक ऐप कंपोनेंट, ये कंपोनेंट का नाम है, और यहाँ पे बंद हो रहा है। तो ये बेसिकली पूरी कंपोनेंट की टेस्टिंग है और इसके अंदर तीन अलग से function बने हुए हैं, ये देखिए, राइट, वन टू एंड थ्री। हम भी कुछ इसी तरीके के फंक्शंस बनाएंगे, बट अभी के लिए ये अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, राइट। सो सिंप्लिसिटी के लिए मैं आपको यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि इस कंपोनेंट का जो टाइटल है वो है टेस्ट ब्लॉक, राइट। और यहाँ पे इसने पूछ भी लिया है इसी के अंदर क्या टेस्ट ब्लॉक इसका टाइटल है, ठीक है, अगर वो है तो ट्रू है, अदरवाइज ये ट्रू नहीं है। Then इसने बोला है कि डॉट स्पैन कंटेंट वाली क्लास है, उसके अंदर जो डॉट स्पैन है क्या उसके अंदर ऐसा लिखा हुआ है test block is running, right. So जो यहाँ पे लिखा हुआ है टेस्ट ब्लॉक इज रनिंग, क्या ये है? अगर ये है तो test cases पास होंगे, नहीं तो ये फेल हो जाएंगे, राइट। सो अब हम इसको डिफ़ॉल्ट test case को रन कैसे कर सकते हैं? आपको कुछ स्पेशल नहीं करना है इसके अंदर, टर्मिनल के ऊपर आना है और लिखना है एन जी टेस्ट। आपकी एप्लीकेशन अभी यहाँ पे रन कर रही है कि नहीं कर रही है इससे भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ये अपना एक अलग से ब्राउज़र ओपन करेगा और वहीं पे चलेगा, ठीक है। अभी आप देख रहे हो कंपाइलेशन शुरू हो गया है। बाद में इस ब्राउज़र के अंदर भी नहीं, क्रोम ही ओपन करेगा, बट पूरे क्रोम के अलग से एप्लीकेशन ओपन करेगा आप कह सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो कर्मा लिखा हुआ है, कर्मा का वर्जन एंड ऑल, क्रोम का वर्जन एंड ऑल। इसने बोला कि तीन test cases लिखे हुए हैं ऐप कंपोनेंट के अंदर। Should have a title this, should render title, should create the app, right. ये चीज़ें लिखी हुई हैं इसने, और ये इन्होंने तीनों के तीनों test case पास कर दी हैं। एक डिस्क्राइब के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर हम यहाँ पे आके देखते हैं ऐप डॉट कंपोनेंट के अंदर, राइट, सॉरी इसके अंदर, तो यहाँ पे देखिए टाइटल ठीक लिखा हुआ है बिल्कुल। और अगर मैं ऐप के अंदर जा, इसके अंदर जाके देखता हूँ ये देखिए एक स्पैन लिया हुआ है इन्होंने, राइट, और ये कौन सी क्लास के अंदर है, कंटेंट क्लास के अंदर। सो ये भी परफेक्टली रन कर रहा है। तो इस तरीके से हम टेस्ट केसेस लिखने वाले हैं। आपको बेसिक आइडिया हो गया जो बाय डिफॉल्ट केसेस के बारे में। अच्छा ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि टेस्ट केस को मैं फेल करवाना चाहता हूँ, तो फेल किस तरीके से होगा, राइट। ऑब्वियसली एक बार तुम टेस्ट करके देखेंगे ना, तो उसके लिए यहाँ पे आप लिख दो, लेट से ब्लॉक टेस्ट है, यहाँ पे लिख दो डमी टेस्ट, और आप देखोगे कि यहाँ पे फिर से कंपाइलेशन शुरू हो जाएगी और टैब के अंदर जैसे वो सक्सेस होगा तो यहाँ पे देखिए एक टेस्ट केस फेल हो गया, तीन टेस्ट केस थे, एक फेल हो गया, राइट। और यहाँ पे इसने बता दिया एक्सपेक्टेड रिजल्ट था टेस्ट ब्लॉक, राइट, बट इसको मिला क्या है, ये वाली चीज़। सो, इस तरीके से बता भी देता है। ऑल राइट, तो इसको वापस से ठीक करते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूंगा इसके अंदर, और ये सीरियसली बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, just give me a moment. ये रन हो गया। अगर आप ब्राउज़र को यहाँ पे बंद करने की कोशिश करते हो ना, तो ब्राउज़र को फिर से ओपन कर देता है, फिर से बंद करने की कोशिश करोगे ये फिर से ओपन कर देगा, राइट। तो आपको करना क्या है, आप इस चीज़ के कंफ्यूज मत होना, आपको यहाँ से टेस्ट केस को रोकना है और यहाँ से अपने आप क्रोम की एप्लीकेशन बंद हो जाएगी, राइट। सो इंटरेस्टिंग है, बट यहाँ से भी अगर क्लोज क्रोम बंद करें तो भी बंद हो जाता तो भी बढ़िया था, बट दैट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हमारी एक नई फाइल कैसे बनाएंगे, क्या हमें कंपोनेंट पूरा बनाना पड़ेगा एक टेस्ट केस लिखने के लिए? बिल्कुल नहीं, आप एक नॉर्मल फाइल बना सकते हो, बस उस फाइल का जो प्रीफिक्स है वो स्पेक डॉट टी एस होना चाहिए। मैं यहाँ पे लिखता हूँ डमी, राइट, इस तरीके से लिखता हूँ डमी, बिकॉज फाइल का नाम हम स्मॉल रखते हैं basically, dummy dot spec dot T S, right, dot T S, spec dot T S इसकी जो एक्सटेंशन है वो होनी ज़रूरी है। सो सिमिलरली हम इसी तरीके से एक टेस्ट केस बनाएंगे जैसे यहाँ बनाया हुआ है। सबसे पहले हम डिस्क्राइब करेंगे एक फंक्शन को। बेसिकली ये एक पूरा जो कंपोनेंट होता है आप उसको लिख सकते हो, एक डिस्क्राइब के अंदर जितने मर्जी आप टेस्ट केसेस लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, राइट। सो आपको जस्ट सिंपल लिखना है यहाँ पे डिस्क्राइब, और डिस्क्राइब के अंदर दो फंक्शन होते हैं, दो पैरामीटर होते हैं। फर्स्ट इसका टेक्स्ट होता है, कुछ डिस्क्रिप्शन वगैरह देना चाहते हो तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ डमी फाइल, राइट। एंड जो सेकंड पैरामीटर होता है, आप चाहो तो उसको एरो फंक्शन ले लो जैसा कि इन्होंने लिया हुआ है यहाँ पे, राइट, और चाहे तो आप नॉर्मल फंक्शन ले लो। मैं एरो फंक्शन के साथ ही चलूँगा बिकॉज हमें जो थोड़े एक्मा स्क्रिप्ट के स्टैंडर्ड्स हैं वो भी फॉलो कर लेनी चाहिए, राइट। देन जैसे ये बन जाता है, इसके अंदर हम एक केस डिफाइन करते हैं, राइट, और इस केस के अंदर मैं बताऊंगा check amount is equal और नॉट, राइट। और जैसे मैंने ये बनाया बेसिकली Test case, तो इसके अंदर बेसिकली दो ही पैरामीटर होते हैं। फर्स्ट पैरामीटर तो जो मेरा टेक्स्ट हो गया वही है, लेकिन सेकंड पैरामीटर फिर से इसके अंदर एक एरो फंक्शन होता है। आप चाहो तो उसको नेक्स्ट लाइन में भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम है नहीं, राइट। एंड ये होगा एक्सपेक्टेड कि क्या एक्सपेक्ट करते हो आप, राइट। सो मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ हंड्रेड, राइट, और टू बी हंड्रेड, राइट। इसके अंदर हम ये एक्सपेक्ट करते हैं रिजल्ट क्या आएगा और जो उसके अंदर ये वैल्यू देते हैं ये वाला। अभी के लिए आपको स्टैटिक लग रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं कंपोनेंट टेस्ट करके नहीं बताऊंगा, बट जब भी हम आगे लेंगे डाटा लेंगे तो हम यहीं पे उसका एक इंस्टेंस बनाएंगे, यहीं पे इसको वेरिएबल्स वगैरह में लेंगे, जैसा कि यहाँ पे कर रखा है। आप यहाँ पे भी देख सकते हो एक टेस्ट कंपोनेंट का यहाँ पे एक इंस्टेंस क्रिएट कर रखा है, बाद में उसको अप्लाई कर रखा है, राइट। टू इक्वल भी फंक्शंस होते हैं, ये सारे देखने वाले हैं, बट अभी के लिए हम बेसिक पे चलते हैं। सो, हमने एक जस्ट यहाँ पे चेक करा कि जो मेरी एक्सपेक्टेड वैल्यू वो हंड्रेड होनी चाहिए और टू बी हंड्रेड होगी, राइट। अगर ये ट्रू होती है तो ये जो Test case होगा वो पास हो जाएगा, अदरवाइज ये फेल हो जाएगा। तो अभी के लिए मैं इसको रन कर रहा हूँ एन जी टेस्ट, और ये फिर से वही क्रोम को ओपन करेगा। और इसके बाद में मैं आपको एक और Test case लिख के दूंगा और मैं आपको यही बताऊंगा मुझे पता कैसे चला कि मुझे डिस्क्राइब लिखना है, इट लिखना है, ये सारी चीज़ें मुझे कहाँ से पता चलती हैं, right. I will show you everything. So अभी के लिए आप देख सकते हो कि यहाँ पे चार Test केसेस हो गए, एक तो डमी फाइल वाला जो हम बना रहे थे और तीन केस इसके अंदर हो गए, राइट, फोर स्पैक हो गए इसके। देन लेट से मैं यही इसको फिर से टेस्ट करना चाहता हूँ, एक और बनाना चाहता हूँ और मैं यहाँ पे चेक करना चाहता हूँ द वैल्यू और कैरेक्टर इज इक्वल और नॉट। मैं जस्ट पुट करूँगा हंड्रेड, सॉरी लेट से हेलो, और it should be like hello, right. और अभी के लिए आप देखोगे कि यहाँ पे जो Test केसेस होंगे अपने आप इसने रन करना ऑटोमेटिकली कर दिया और यहाँ पे पांच Test केसेस होंगे हो जाएंगे हमारे, ये देखिए, ठीक है। अब किसी को फेल करना हो तो क्या, let's say I will just try that expected hi and to be expected hello and to be hi. So ये Test case बेसिकली फेल हो जाएगा हमारा। तो जैसे हम यहाँ पे आते हैं तो इसने बता दिया कि ये एक्चुअली फेल हो गया है। इसने बोला कि एक्सपेक्टेड वैल्यू दिस थी बट उसको मिला है क्या, hi. So this should not be happened actually, right. So इसीलिए एंड uh, तो इस तरीके से हमारा ये एक बेसिकली Test case बन गया है। इसके अंदर हम जितने मर्जी Test case लिख सकते हैं। इसको वापस से मैं ठीक कर देता हूँ हेलो के लिए। और अच्छा, अभी मुझे पता कैसे चला कि मुझे क्या-क्या चीज़ें करनी हैं और इनको समय कहाँ से पढ़ सकते हैं, बिकॉज Test केसेस में तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, राइट। तो उसके लिए अगर आप जाओगे यहाँ पे करोगे angular टेस्टिंग तो आपको कुछ खास मिलने वाला है नहीं यहाँ पे, राइट। तो Let's see what we will get here. इसने बोला एनजी टेस्ट कर दो और कुछ कर दो, बट इसने यहाँ पे टू बी एक्सपेक्टेड वाली कुछ चीज़ें बताई नहीं, बिकॉज ये पार्ट होती है जैस्मिन का, राइट। तो यहाँ पे इन्होंने एक्चुअली रेफरेंस जरूर दिया होगा जैस्मिन का, यहाँ पे देखिए जैस्मिन टेस्ट केस का, तो आप यहाँ पे जा सकते हो। और जब आप यहाँ पे जाओगे और आप टेक्निकली चेक करोगे तो इन्होंने यही चीज़ लिखी हुई है। देखो डिस्क्राइब करा हुआ है एक टेस्ट केस, इसके अंदर इन्होंने कुछ वेरिएबल लिए हैं, मैंने कुछ वेरिएबल लिए नहीं थे, एंड देन इट यूज करा and expected to be. This is a first basic और टेस्ट केस, ये कह सकते हो आप, राइट। सो ये हमने अचीव कर लिया, हमने एक नई फाइल बना ली है, यहाँ पे दो फाइल होंगी दो भी रन होंगी, तीन फाइल होंगी तीन भी रन होंगी, सारे के सारे टेस्ट केसेस हमारे इसी तरीके से चल जाएंगे, राइट। और हमें यहाँ पे पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखिए जहाँ तक टेस्ट केसेस होते हैं और नीचे हमारे एप्लीकेशन रन चल रही होती है, राइट। यहाँ पे डिबग का ऑप्शन भी है, आप जहाँ पे देख सकते हो बटन के लिए। सो इनको हम आने वाली वीडियो में देखेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.